हे गाइस, देखो Reliance के एक छोटी सी खबर की वजह से ये एक जो एक रुपये का स्टॉक है ना, इसमें काफ़ी बड़ी तेज़ी आ सकती है, काफ़ी बड़ी तेज़ी। और आज के डेट में जो तेज़ी आई है ये भी देखने वाली बात है। तो एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, देखो स्टॉक जितना छोटा है पैसा उतना छोटा लगाना चाहिए, कंपनी जितनी बड़ी है उतना ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए, है कि नहीं? तो जो जितना डिज़र्व करता है, जिसके पास जितनी कैपेसिटी है उतना ही पैसा डाले। अगर आप डालना चाहते हो तो एक छोटी सी पेनी स्टॉक्स में भी अपना घर का जितना प्रॉपर्टी है सब बेच के डाल सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हो जाएगा। लेकिन क्या ये तरीका सही है? हंड्रेड परसेंट गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत है। पेनी स्टॉक है तो उसमें पैसा उतना ही डालना है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि स्टॉक Market में कोई भी इंसान ऐसा पैदा हुआ ही नहीं होगा आज तक जो पेनी स्टॉक में निवेश नहीं किया होगा। सब लोगों ने निवेश किया है, लेकिन वो लोग समझदार हैं। वो लोग क्या करते हैं कि मान लेते हैं किसी का पाँच हज़ार करोड़ का पोर्टफोलियो है तो पाँच लाख रुपए ही डालेंगे पेनी स्टॉक्स में, या दस लाख ही डालेंगे। सोचो पाँच हज़ार करोड़ के सामने पाँच लाख की क्या कीमत है, कितना परसेंट है, बिल्कुल ना के बराबर है। डूब जाए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इतना तो मैं आपको बोलूँगा करोड़ों में अप डाउन अप डाउन देखने को तो डेली मिलता है। तो इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है, कीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर सपोज मान लेते हैं आप कहीं पर रास्ते पर जा रहे हैं और कोई इंस-, कोई इंसान आता बोलता है भाई थोड़ा मदद कर दो, अ, तीन दिन से भूखा हूँ, दस दिन से भूखा हूँ, कुछ मदद कर दो, तो आप क्या करोगे? रुको रुको रुको, मैं कल आता हूँ इसी टाइम में तुम मिलना, मैं अपना घर का जितना भी प्रॉपर्टी है, गाड़ी, घर, ग-, गोल्ड वोल्ड जितना भी है, मेरे जो लैंड है वो सब कुछ बेच दूंगा और कल तुम्हारे नाम कर देता हूँ, कल बस तुम रुक जाओ। क्या ऐसे बोलते हो? नहीं, क्या बोलते हो भाई थोड़ा बहुत मदद कर देते हो, लो भाई ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन स्टॉक Market में जब बारी आती है तो लोग क्या करते हैं कि सारा पैसा पेनी स्टॉक्स में डाल देते हैं। तो जो जितना डिजर्व करता है उतना ही डालिए, ठीक है, गलत इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं one point eight five rupees, one point eight five rupees, और आज के डेट में स्टॉक भागा कितना, मोर देन एट परसेंट आज स्टॉक भागता हुआ नजर आया है, मोर देन एट परसेंट यहाँ पर देख लीजिए। और ये चाहता तो पाँच पैसे भी भाग सकता था, दस पैसे भी भाग सकता था, लेकिन फिफ्टीन पैसे भागा। और टोटल यहाँ पर देख लीजिए eight point eight two percent है। पाँच का सर्किट हो सकता था या तो दस का सर्किट हो सकता था, नहीं तो पाँच पैसे दस पैसे भाग सकता था। मतलब कुछ तो ऐसा हुआ है जो लोगों को नहीं पता, और इसी की वजह से ये स्टॉक्स में आपको तेज़ी देखने को मिल रही है यहाँ पर। और नीचे में देखते हैं कि लोगों ने किस कदर डिलीवरी उठाया है, तो वो भी आपको पता चल जाएगा। आज के रेट में 51.57, मतलब जो भी है मोर देन 50% लोगों ने आज के डेट में डिलीवरी उठाने की कोशिश की। देखो छोटा स्टॉक है तो सभी लोग, मतलब मैं आपको बोलूँगा सभी लोग सोचते हैं मैं भी डाल देता हूँ थोड़ा बहुत पैसा, मैं भी 2000 डाल देता हूँ, मैं भी 500 रुपये डाल देता हूँ, मैं भी 200 रुपये डाल देता हूँ। तो इस तरीके से करते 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 मतलब बहुत सारे लोग पैसा डाल देते हैं, तो इस वजह से डिलीवरी इनका बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। कंपनी का नाम मैं आपको बता देता हूँ, कंपनी का नाम यहाँ पर देख सकते हो फ्यूचर कंज्यूमर। तो Reliance अमेजॉन के बीच में जो प्रॉब्लम हो रही है इसके वजह से ये कंपनी डूब चुकी है, पूरा फ्यूचर ग्रुप। लेकिन बीच में देखते हैं अगर कोई कुछ, कुछ अच्छी खबर आती है तभी ऐसे स्टॉक्स में जंप देखने को मिलता है। तो क्या खबर आई है वो देखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर बताया जा रहा है कि Future Consumer defaults on 51.85 crore payment, मतलब ऑलमोस्ट 52 करोड़ जो है यहाँ पर इन्होंने डिफ़ॉल्ट कर दिया है। तो इनके पास बार बार यही प्रॉब्लम आ रही है। पहले भी मतलब जो भी पेमेंट पेमेंट था ये दे नहीं पा रहे हैं, दे नहीं पा रहे क्योंकि भाई इनके पास इतनी एबिलिटी नहीं है। इस वजह से तो ये कंपनी पूरी तरीके से बिकने के लिए तैयार हो चुकी है रिलायंस के साथ। जहाँ पर आपको बताया जा रहा है नीचे में, company operating in retail, wholesale, logistic, warehouse segment which were suppose to be transfer, यहाँ किसके ऊपर भाई, to Reliance Retail under twenty four thousand seven hundred thirteen crore deal announce in August two thousand twenty में बताया जा रहा। तो मुकेश अंबानी जी के द्वारा जो है ये खबर आई थी रिलायंस इंडस्ट्री, तो ये जो डील होने वाला था लेकिन ये नहीं हो पाया अमेज़ोन की वजह से। लेकिन बीच बीच में एक होप जगती है कि भाई अमेज़ोन कहाँ से एक कदम पीछे ले ले तो रिलायंस इसको ख़रीद ले। देखो अगर रिलायंस इसको ख़रीदता है तो पक्का है कि भाई ये स्टॉक कम से कम आपको चार से पाँच गुना परसेंट, चार से पाँच गुना आपका पैसा कर देगा, मतलब चार पाँच सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के देगा। लेकिन क्या हमें इस दम पे ये स्टॉक को खरीदना चाहिए? तो मेरे हिसाब से है ना। डिस्टेंस बना कर रखो, डिस्टेंस बना कर रखो। देखो कुछ ऐसी भी चीज़ें होती हैं, मुझे पता है कि भाई कुत्ते को लोग घर में पाल लेते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर पर भी भरोसा करें। भाई क्या पता मतलब उसको हंग्री फील करने लगा तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि पेनी स्टॉक है, एक छोटी सी खबर रिलायंस की तरफ से आ जाती है ना, तो मैं आपको बता दूँ ये कंपनी दो रुपये से बीस रुपये जाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। लेकिन अगर नहीं आती है तो दो रुपये से हो सकता है कि कल के डेट में पचास पैसे आने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चार दिन पहले इनका रिजल्ट आया था जिसमें बताया गया था कि इनका रेवेन्यू भी सिक्सटी फाइव परसेंट डाउन है और भाई प्रॉफिट होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, दोनों तरफ से नुकसान ही नुकसान है। बिग बाज़ार आपने देखा तो ज़रूर होगा, ये तो कम से कम सुना होगा आपने। देखिए ऐसी तो कोई अच्छी खबर आई नहीं है जिससे स्टॉक को भागना चाहिए। हालांकि मुझे लगता है कि कुछ कुछ ऑपरेटर हैं जो ऐसे स्टॉक को ऑपरेट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि देखो एक सेंटीमेंट होता है। मतलब मान लेते हैं, मैं आपको बता दूं कि एक इंसान है जिसका पैसा ऑनलाइन कहीं पर फंसा हुआ, मान लेते हैं कि होता है ना पीएफ होता है, और रिटायर होने के बाद बहुत सारे पैसे वगैरह मिलते हैं ना, मिलते हैं। अब मान लेते हैं उनका कुछ ऐसा कुछ रिटायर होने के बाद मान लेते हैं उनका पाँच लाख रुपए का अमाउंट फंसा हुआ कहीं पे। अब बेचारे बुजुर्ग हो चुके हैं, अब उनको चाहिए भाई वो पैसा उनके लिए सारी ज़िंदगी की कमाई है, है कि नहीं है। अब वो इंसान एक बार जाता है, बोलता है कि भाई आज नहीं हुआ, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन में, चौथे दिन में, ये इंसान मैं आपको बोला हूँ साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं ना साल में, वो पाँच सौ, पाँच सौ बार जाएगा एक साल में और बोलेगा भाई आज पेमेंट निकला, आज पेमेंट निकला, जाएगा। तीन साल चार साल तक भी परेशान रहेगा। लेकिन कहीं इस इंसान ने बोल दिया कि हाँ सर आपका पेमेंट आ गया है चार साल के बाद, और इंसान हज़ारों बार दौड़ चुका है, मैं आपको बताऊंगा ये इंसान दौड़ता दौड़ता फिर आएगा। ये क्या होता है, एक सेंटिमेंट गेम होता है, और भले ही पैसा आया ना हो। तो उसी तरीके से फ्यूचर कंज्यूमर में रिलायंस ने खरीदा नहीं है, नहीं अमेजोन की तरफ से, लेकिन ये बीच में क्या करते हैं जो ऑपरेटर होते हैं ना, ये कुछ सेंटिमेंट खेल खेलना चाहते हैं, मतलब इंसानों के साथ इमोशनल खेल खेलना स्टार्ट कर देते हैं। कुछ छोटी सी खबर या वॉल्यूम बढ़ा देंगे या स्टॉक को भगा देंगे और कोई पॉजिटिव न्यूज़ डाल देंगे, कुछ लोगों को मैसेज कर देंगे या कुछ कर देंगे तो लोग खरीद लेंगे, और उसके बाद ये लोग क्या करेंगे कि फिर ऊपर में माल बेच देंगे। तो ये भी हो सकता है यहाँ पर।
ऑपरेटर का बहुत बड़ा गेम हो सकता है यहाँ पर, तो हमें दूर रहना चाहिए। चाहे फ्यूचर का इंटरप्राइज हो, लाइफस्टाइल हो, फैशन हो, रिटेल हो, चाहे कुछ भी हो, सबकी हालत ख़राब ही है, सबकी हालत ख़राब ही है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि कंपनी रेवेन्यू तो जनरेट कर रही है, कर रही है, लेकिन भाई प्रॉफिट बहुत भयंकरी, भयंकर तरीके से गिरता जा रहा है, एकदम नेगेटिव है। मतलब ये सौ रुपये का माल तो बेच रहे हैं, लेकिन सौ रुपये में से इनको जो फ़ायदा आ रहा है ना, ये सौ रुपये का माल बेचने के बाद भाई इनको वापस कितना पैसा आ रहा है, तो इनको वापस आ रहा है भाई कम से कम तो मैं आपको बता दूँ फोर्टी रुपीज़ ही वापस आ रहा है, मतलब सिक्सटी रुपीज़ इनका वेस्ट चला जा रहा और इनमें मार्जिन है ही नहीं, मार्जिन है ही नहीं, ये केवल अपना माल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। यही चीज़ है, यहाँ पर एक रुपये का प्रॉफिट नहीं है। और एक चीज़ जो ध्यान देने वाली बात होती है, चश्मे लगा कर भी देखोगे, दूरबीन लगा कर भी देखोगे तो शायद ही दिखता है, क्योंकि हम नहीं देखते हैं ना, हमें जो देखना है वो नहीं देखते हैं। देखो एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर मान लेते हैं एक इंसान, एक इंसान जिसकी सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ है, अब बैंक से ये ले लेता है पाँच सौ करोड़ का लोन। अब बताओ बैंक को चूना लगा कि नहीं लगा? लगा, बिल्कुल लगा भाई। पंद्रह हज़ार रुपये का सैलरी है, पूरी ज़िंदगी लग जाएगी, फिर भी पाँच सौ करोड़ तुम्हें नहीं दे पाएगा, नहीं दे पाएगा, है कि नहीं? तो एक क्या होता है, कैपेसिटी होता है। लेकिन हाँ, इस फिफ्टीन थाउजेंड की जो सैलरी है, जिस इंसान को अगर कोई लिमिटेड लोन दिया जाता है भाई दो लाख का, तीन लाख का, तो भाई तीन चार साल में आप पक्का आपको दे देगा, पक्का दे देगा भाई, इतनी ईमानदार लोग तो होते हैं, ये छोटे लोग दे देंगे आपको। तो ये चीज़ होता है, इसको क्या बोलते हैं कि भाई जितना असेट है सामने वाले के पास ना, उतना ही उनको पैसा दो, लाइबिलिटी दो। लेकिन यही चीज़ हो गई कंपनी के पास, कंपनी का जो असेट और लाइबिलिटी है ना, उसमें कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है। मतलब कंपनी अगर सौ रुपये का ही ना, तो नब्बे रुपये तो कंपनी के ऊपर डेट है भाई, मतलब कंपनी नब्बे परसेंट डूब चुकी है। अगर कंपनी अपने आप को बेचती है तो केवल दस रुपये रिकवर होगा और वो भी कमीशन वाले लेके चले जाएंगे। देख लीजिए, ये है कंपनी का असेट जो बताया जा रहा है और ये है कंपनी का लाइबिलिटी। तो कंपनी का असेट यहाँ था, लाइबिलिटी यहाँ था, फिर असेट यहाँ था, लाइबिलिटी और बढ़ गया, असेट और घट गया, लाइबिलिटी वहाँ गया, असेट और घट गया। मतलब आने वाले दिनों में यहाँ पर जो डिप्रिशिएशन, अमाउंटाइजेशन, ये सारी चीज़ें होता है ना, बहुत भयंकर तरीके से घटता जा रहा है। इनका कंपनी का वैल्यू डे बाई डे गिरता जा रहा। ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक अच्छी खबर इस कंपनी को घसीट के बीस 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 परसेंट के सर्किट पे लेके जा सकती है, और ऑपरेटर लोग भी, और मतलब चार पाँच दिन में ही आपको दिखा देंगे आसमान, और उसके बाद फिर आपको ज़मीन पे भी ले आके रख देंगे आपको। तो मुझे लगता है कि ऐसे चीज़ों से दूर रहना चाहिए, चाहे Reliance की तरफ से कोई अच्छी खबर आए या ना आए, या किसी की तरफ से भी, हमें बस डिस्टेंस बना के रखना चाहिए। बाकी आपकी मर्जी, आप क्या कहते हो आप भी देख लीजिए। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।